जोहार जहरखंड, बाबा वेदिनाद जी की जय, बाबा वासु किनाद जी की जय, यहाँ से जो एक शेत्र है, यहाँ से मेरे परिवार का पुराना रिष्टा है, आपने भी सुना होगा, पंडित नहरूर जी की समय से, जब मोतिया डुमरिया गाउं के एक कारिकर्ता ने अपनी बेटी की शादी के लिए बुलाया था, तो आपने एक कहानी सुनी होगी, सुनी है, क्या सुना है, कि पंडित जी को भुलाया था, अपनी बेटी की शादी में, उस समय बहुत दिन लगते थे पत्र को पहुँचने में, तो पता नहीं वो पत्र पहुचा था कि नहीं, लेकिन उपर से एक हवाई जा रहा था, तो सब ने सोचा, शायद पंडित जी आ रहे हैं, उस समय लेकिन आज मैं आ गई हूँ उनकी जगे में, बहुत सालों बाद, इंद्रा जी के दिल में बाबा वैदिनाद जी के लिए बहुत स्रद्धा थी, और आपके पूरे समुदाय के लिए बहुत स्रद्धा थी, मुझे याद है जब मैं छोटी थी, तो एक बार मेरे माता पित 10-15 दिन के लिए बाहर चले गए थे, कहीं घूमने, तो मैं अपनी दादी जी के कमरे में सोती थी, और रोज रात को वो मुझे सुलाने से पहले कहानी सुनाती थी, और उनकी एक सबसे, उनको जो पसंद थी, वो किताब थी, एक आदिवासी मच्छवारे की कहानी थी, और ह रोज रात को मुझे वो कहानी सुनाती थी, और सुनाते सुनाते मुझे आपकी संस्कृती के बारे में सिकाती थी, कहती थी कि किस तरह से आप पेडों के, पौधों की, एक दम अच्छी तरह से आप किस तरह से देख बाल करते हैं, बताती थी कि कैसे आपकी संस्कृती में जंगलों और नहरों और नदियों का आदर होता है बताती थी कि कैसे आप जिस तरह पूचते हैं पूरी प्रकृती को और जिस तरह से आप प्रकृती को कभी खराब नहीं करते हमेशा उसका देखबाल उसका रखवाला करते हैं ये समझाती थी और मुझे लगता था उस समय जब मैं छोटी थी कि उनके दिल में आपके प्रती बहुत ही श्रद्धा थी बड़ी हुई तो समझ में आई और भी बाते और देखा कि दादी जी जो भी जब जब आदिवासी क्षेत्रों में जाती थी जो भी आप लोग देते थे उन्हें कोई एक टोकरा देता था कोई कुछ हाथों से बना के आपकी हस्तकला से कुछ सुन्दर सा बना के देता था सारी चीजें वो अच्छी तरह से सजा के अपने घर में रखती थी आज भी उनका घर एक म्यूजियम बना है आज भी अगर उस घर में जाएं तो आपको उनके कमरे में बहुत सारी ऐसी चीजें आपको दिखेंगी जिससे आपको पता चलेगा कि कितनी श्रद्धा थी उनके दिल में आपके लिए तो उन्होंने बच्पन में हमें ये सब चीजें सिखाई लेकिन इसके साथ साथ ये जो उनकी श्रद्धा थी पूरे आदिवासी समाज के लिए वो श्रद्धा कॉंग्रेस पार्टी की नीतियों में भी आपको प्रकट होती है वो दिखती है तो इंद्रा जी ने जल, जंगल और जमीन का अधिकार आपको मजबूत तरे से दिया जमीन के पट्टे और जंगल पे जो अधिकार हैं उन्होंने ही मजबूत बनाए आपका तो वैसे भी जो इतिहास है उस पर आपको बहुत गर्व होना चाहिए पूरा देश का गौरव है सिद्धो कानों चांद बेरो जी और तिलका मांजी जैसे महान नेता यहीं से उब्रे हैं मैं उन सभी आदिवासी नायकों को प्रणाम करती हूँ और आपका इतिहास जो है उस से प्रेड़ना लेती हूँ हमारी जो नीतिया है कॉंग्रेस पार्टी की वो हमेशा आपको मजबूत बनाने वाली नीतिया रही है लेकिन आज जो देश में सरकार है भाजपा की वो ठीक तर एसे ना आपको पहचानती है और ना आपके लिए ठीक नीतियां बनाती है आपने देखा होगा कि आज क्या हो रहा है देश में आपके मुख्यमंत्री जी चुनाओ से पहले ही जेल में डाल दिये जाते हैं क्यों? फर्जी बयानों पे फर्जी मुकदमों पे उन पे ऐसा केस डाला है जो सच हो ही नहीं सकता फिर भी भाजपा की सरकार ने उनको जेल में डाल दिया और पूरा चुनाओ आपको उनके बिना लड़ना पड़ रहा है लेकिन एक बात है वो शायद ठीक से आपके समाज को समझ नहीं पाए मोदी जी ने सोचा होगा कि हेमन सोरे इन जी को जेल में डाल देंगे तो यहाँ चुनाओ आसानी से जीद जाएंगे यहीं सोचा होगा लेकिन आपका समाज आदिवासी शक्ति इतनी मजबूत है आपमे इतना गर्व है आपमे इतनी शक्ति है कि आज देखिये कलपना जी हेमन जी की लड़ाई लड़ रही है शेरनी की तरे अभी आने वाली है शेरनी की तरे सब मुसीबतों का सामना करते हुए वो उभर गई है और आगे आई है आपके बीच हर जगे जाकर हेमंत जी की बात पहुचा रही है और हमारे जो पूरे इंडिया गट बंदन के प्रोग्राम है उनके बारे में बता रही है मैं उनको अपनी चोटी बेहन मानती हूँ और नारी शक्ती की प्रतीक मानती हूँ जब-जब मैं उनको देखती हूँ मुझे बहुत खुशी होती है मुझे बहुत गर्व होता है सोचिए आज तक उन्होंने राज़नीती नहीं की थी आज तक बच्चों का देखबाल कर रही थी घर पे अचानक उनके पती को जेल में डाला जाता है घबराती नहीं है, हिम्मत नहीं हारती घर पे बैठके रोती नहीं है उठके अपने पती की लड़ाई, अपनी समाज की लड़ाई आगे बढ़ाती है और हिम्मत से लड़ रही है तो आप सब को बहुत गर्भ होना चाहिए कि आपके आदिवासी समाज की शक्ति आज उन में दिख रही है देखिए आज देश के क्या हलात है एक ऐसी सरकार है देश में जो आपका आदर नहीं करती है इसका मिसाल यही है कि आपके मुख्यमंत्री जी को चुनाओं से एकदम पहले उन्होंने जेल में डाल दिया है लेकिन एक और बड़ा मिसाल है कि इनके नेता जगे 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 जाके यह कह रहे हैं कि अगर इनको पूरी बहुमत से जिताया जाएगा तो सम्विधान को बदल डालेंगे इस सम्विधान ने आपको अधिकार दिये है इस सम्विधान ने आपको अपने जंगलों पे जल पे जमीन पे हक दिया है इस सम्विधान ने आपको वोट देने का अधिकार दिया है और इस सम्विधान ने आपको आरक्षन दिया है जब भाजपा के नेता इसको बदलने की बात करते हैं तो उनका क्या मतलब है क्यूं की है ये बात इसको गहराई में समझने की जरूरत है शुरू में इनके कुछ प्रत्याशियों ने ऐसा कह दिया अपने अपने सांसदियक शेत्र में जहां से चुनाओ लड़ रहे थे वहां से ऐसा कह दिया की हमें 400 सीट दीजिये हम सम्विधान बदल डालेंगे ऐसी बातें 9-10 जगों से इनों ने कही है उसके बाद इनको लगा कि इसको कहने से इतनी खुली तरे से कहने से नुकसान न हो जाए तो मोदी जी चुनाओ के मंचों पर आकर मना करने लगे कि नहीं नहीं हम सम्विधान को नहीं बदलेंगे लेकिन मोदी जी ने खुद ही इन लोगों को कहा होगा कि जाकर कहिए कि सम्विधान बदलेंगे क्योंकि मोदी जी की पार्टी में उनकी इजाज़त की बिना इतनी बड़ी बात कोई कह नहीं सकता तो पहले इन्होंने भेजा लोगों को कि ये बात पहला दो फिर डर लगने लग गया कि जनता हमारे खिलाफ हो जाएगी क्योंकि इसमें आरक्षन की बात है तो फिर बात पलटने लग गए लेकिन हमने बहुत बार देखा है पिछले दस सालों में कि जो जो बाते इन्होंने की है इस तरह से जिनका शुरुआत इन्होंने किया है कि किसी से कहलवा दिया और पहले बना कर दिया हम नहीं करेंगे और फिर जब इनको बहुमत मिल जाती है सत्ता मिल जाती है तो वही काम करने निकलते हैं तो हमें भरोसा नहीं है भाई अगर ये सत्ता में आएंगे तो ये संविधान को बदल डालेंगे ये आपके आरक्ष्णों को कमजूर करेंगे आपके अधिकारों को कमजोर करेंगे इसका हमें पूरा यकीन है क्योंकि दस सालों में इन्होंने लोक्तंत्र को हर तरे से कमजोर करने की कोशिश की है कैसे? इन्होंने संसरत को कमजोर किया जहां पहले जब कानून बनते थे तो सब की चर्चा होती थी विपक्ष के दल के साथ चर्चा होती थी बहस होती थी वो सारे तमाम बहस बंद कर दिये इन्होंने अपने पूरे विपक्ष पर बहुत जोरदार आकरमन किया यहां आपने देखा हेमन सुरेन जी को जेल में डाल दिया उन पे मुकदमे डाल दिये राहुल गांदी जी पे कई प्रदेशों में अलग अलग मुकदमे डाले गए उनको संसद से निकाल दिया गया उनको अपने घर से भी निकाल दिया गया दिल्ली के मुक्यमंत्री जी को भी जेल में डाल दिया गया उन पर भी मुकदमे डाले गए और कॉंग्रिस पार्टी के खातों को भी बंद कर दिया इसके साथ साथ न्याए पालिकों पर भी आक्रमन किया उनको कमजोर करने का काम किया और आज जतनी भी देश की मीडिया टीवी के चैनल आप देखते हैं उन साथ को इनके खरबपती मित्रों ने खरीद डाला है तो आज इस देश में लोग कंत्र के लिए लड़ने के लिए सिर्फ जनता है और कुछ विपक्ष के नेता है हम आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं कुछ भी हो जाएगा हम इनको सम्विधान बदलने नहीं देंगे आपके आरक्षणों को कमजोर नहीं होने देंगे आपके अधिकारों को कमजोर नहीं होने देंगे इन्रागांदी से लेकर आज तक हमारे सारे नेताओं ने आपको मजबूत करने का काम किया है आपकी संस्क्रिटी को बचाने की लड़ाई हमारी लड़ाई है हम इस लड़ाई को लड़ेंगे कलपना जी आ गई है जल जंगल और जमीन पर जो आपके अधिकार है उनकी रक्षा करनी हमारी जिम्मेदारी है नमस्कार आज़ाई यहां जाएए मैं इनको अपनी छोटी बेहन वानती हूँ सबने ताओं से मुझे सबसे ज़्यादा पसंद कलपना जी है मैं कह रही थी कि जो जल जंगल और जमीन पर आपके अधिकार है इनको बचाना हमारा काम है हमारा कर्तव है आज भाजपा के नेता और इनके बड़े बड़े खरबपती मित्रों की नजर आप ही के जल जंगल जमीन पर है SPT और CNT Act के साथ छेर चार करने की इच्छा है आपने खुद यहां देखा कि आपकी जमीन आपका पानी प्रधान मंत्री जी के बड़े खरबपती मित्र अडानी जी को दे दिये गए और आपको ना नौकरी मिली उनकार खानों से और ना बिजली मिलती है सारी बिजली विदेश जाती है आपको नहीं मिलती ये हैं भाजपा की नीतिया आज इनोंने पूरे देश के विपक्स पे हमला किया हुआ है पूरी देश की बीडिया पे कब्जा किया हुआ है ताकि आपको इनकी सचाई ना पता चले इनकी सचाई क्या है इनकी सचाई ये है कि पूरे देश में जितनी भी इनकी नीतिया है साब इनके बड़े बड़े खरबपतियों के लिए बन रही है जिस तरह से यहां पेसे आपकी जमीने ली आपको मुआफ़ा ठीक ढंक से नहीं दिया यहां पे बड़े बड़े खरब पतियों का खूब फाइदा हुआ लेकिन आपका फाइदा नहीं हुआ इस तरह से पूरे देश में कर रहे हैं देश के कोईले के खदान, देश की बिजली, देश का पावर, देश के हवाई अड़े, देश के बंदरगा, सारे अपने बड़े बड़े खरब मतपती मित्रों को दे दिये गए हैं ये लोग कर्ज माफ करते हैं अपने बड़े भड़े खरब पती मित्रों के 16,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 लगता है, हर सामान महंगा हो गया है, खेती से कमाई नहीं हो पाती, कर्ज लेना पड़ता है, नुकसान होता है, बारिश आती है, उले पड़ते हैं, बार आती है, तो मुआज़ा तक समय पे नहीं मिलता, आपकी उपज का सही दाम भी नहीं मिलता, ये परिस्थितियां बन ग कर न चुकाने पाने से आत्महत्या कर लेते हैं कर्ज चुकाने की कोशिश करते हैं नहीं कर पाते हैं आज किसान को अपनी बेटी की शादी करानी हो अपने बच्चे को पढ़ाना हो तो कर्ज लेना पड़ता है खेती में नुकसान हो गया तो नई खेती करने के लिए कर्ज ल महंगा हो गया है, हर चीज महंगाई से दबी हुई है, कमाना मुश्किल हो गया है, इसी तरह से मेरी बेहने आज दुकान जाती हैं, तो आदी चीजें खरीद नहीं पाती, घर पे कोई बिमार पड़ जाता है, या कुछ नुकसान हो जाता है किसी वज़े से, दो तीन दिहाडिया नहीं मिलती, तो कोई भूका रह जाता है घर पे, और आदिवासी समाज के लिए तो और भी मुश्किलें बढ़ गई हैं, आपके लिए महंगाई एक बहुत बड़ा बोज बन गई हैं, आप इसका सामना कर नहीं पा रहे हैं, अगले दिन को किस तरह से आप निकालेंगे, किस तरह से आप अपने जीवन का सामना करेंगे, इसके बारे में मोदी जी और उनके बड़े-बड़े नेताओं को कुछ नहीं मालूँ हैं, यहां के जो प्रत्याशी हैं, वो बाहर के हैं, दिल्ली में ही र और डिलम एक बड़ा होटेल है ताज होटेल कि उसी के चेंबर में रहते हैं हमें यहां वहीं प eli बड़े Reistiरयांट में बडहीं खरप पतियों को खिलाते पिलाते हैं कि यह आपके बीच नहीं आते हैं कि यह आप जानते हैं इ corrug जो जनता से कट चुका है वो जनता का भला नहीं कर सकता आज मोदी जी भी और यहां के प्रत्याशी भी इतने आगे बढ़ चुके हैं कि वो जनता से कट गए हैं उन सब का अहंकार बहुत जादा हो गया है आपके बीच आते नहीं हैं मोदी जी का अपना सांसदी एक शेत्र ह वारानसी उसमें एक गाउं के अंदर नहीं जाते एक बार जलता से नहीं मिलते और यहां आपके प्रत्याशी किसी के गाउं में नहीं जाते कभी पूछते नहीं कि आपका जीवन कैसे गुजर रहा है किसी के घर में जाकर यह पूछना कि महंगाई का सामना कैसे कर रहे हो आपके कितनी मुसीबते हैं ये कोई पूछता नहीं है आज पूरे देश में ना किसानों की सुनवाई है ना नौजवानों की सुनवाई है ना मजदूरों की सुनवाई है मजदूरों का शोशन हो रहा है नौजवानों के लिए रोजगार के लिए कोई स्कीम नहीं है भयंकर बेरोजगारी है देश में मोदी जी के दस सालों के राज में 45 सालों में सबसे ज़ादा बेरोजगारी है सतर क्रोन नौजवान आज हमारे देश में बेरोजगार है आप बताएए जितने नौजवान यहां खड़े हैं हाथ उठाईए सब शिक्षित हो की नहीं पढ़ाई लिखाई की है सारे शिक्षित हो क्योंकि आज कोई ऐसा परिवार नहीं है चाहें जितना भी पिछड़ा जितना भी खरीब नहों जो अपने बच्चों को पढ़ाता नहीं है लोग कर्ज लेंगे कर्ज उठाएंगे मेहनत करेंगे दो दो तीन तीन परिवार के सदस से काम करेंगे नौकरी ढूनेंगे मजदूरी करेंगे लेकिन अपने बच्चों को जरूर पढ़ाएंगे तो आ किसी को रोजगार नहीं मिलता क्योंकि जहां जहां से रोजगार बनते थे वो सारे साधन मोदी जी की नीतियों से खत्म होने जा रहे हैं आपने खुद ही देखा यहां अडानी जी आए आपकी जमीन ली आपको रोजगार मिला आपको रोजगार मिलता था वो तमाम अपने बड़े-बड़े खरबपती दोस्तों को सौप दिये है इनोंने उनकी जितनी भी सबसिडरीज है उनको दे दिया है खरबपतियों को जैसे मैंने आपको कहा सारे बंदरगा, खदान सब इन बड़े-बड़े खरबपतियों को दे दिये हैं रोजगार कहां से आएगा खेती-किसानी से आता था आज खेती-किसानी में खुद कमा नहीं पा रहा है कोई तो रोजगार क्या देगा एक समय में छोटे कारोबारों से भी आता था जो आप अपना बिजनस शुरू करते थे कोई मैनुफेक्टरिंग का यूनिट कोई छोटी-मोटी दुकान या कोई अपना छोटा कारोबार लेकिन नोट बंदी के चलते जी-एस-टी के चलते छोटे बिजनस के लोगों की पूरी तरे से इन्होंने कमर तोड़ दी तो छोटे बिजनस भी कमा नहीं पाते तो वो भी रोजगार नहीं दिलवा रहे हैं और जहां तक इनकी रोजगार की स्कीम है तो ये अगनी वीर जैसे स्कीम लाते हैं आप सब मेहनत करते थे यहां के नौजवान कि हम सेना में भरती होंगे देश के लिए सहीद होने की इच्छा थी लेकिन अपने माबाप का देखबाल अपने परिवार की परवरेश अपनी परिवार के लिए एक स्थाई रोजगार लेने की भी इच्छा थी आप सब ने परिश्रम किया मोदी जी की सरकार ने क्या किया अगनी वीर ले आए बोला कि चार साल बाद सेना में भरती हो जाओ चार साल बाद घर आ जाओ फिर से नौकरी ढूनना शुरू करो तो आज नौजवान सोचता है कि मैं क्यूं करू इतना परिश्रम जब चार साल बाद घर लोट जाओंगा फिर से मैं बेरोजगार हो जाओंगा कोई स्थाई नौकरी नहीं कल को मैं शहीद भी हो गया तो मुझे पूरी तरे से शहीद का दर्जा नहीं मिलेगा शहीद का पेंशन भी नहीं मिलेगा सरकारी कंचारियों को देखिए आज पुराना पेंशन सिर्फ और सिर्फ कॉंग्रेस के प्रदेशों में मिल रहा है जहां जहां भाजप्पा है वहां पुराना पेंशन नहीं मिलता नया पेंशन है तो लोग सालों के लिए आज जीवन सरकारी नौकरी करते हैं यह सोच के कि जब हम बुड़े होंगे जब हम रिटायर होंगे तो कोई साधन होगा हमें थोड़े थोड़े पैसे हर महीने मिलेंगे आज उन पैसों पर भी आपका अधिकार खत्म कर दिया है तो इस सरकार ने पूरी तरे से जनता को कमजोर करने का काम किया है ऐसी ऐसी नीतिया लाएं हैं जिनसे आपकी कमर तूट रही है जिनसे महंगाई बढ़ रही है बेरोजगारी बढ़ रही है और आपकी कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है आज कॉंग्रिस पार्टी आपको ये गैरेंटी दे रही है कि किसानों के लिए हम कर्ज माफ के लिए एक माफी के लिए एक स्थाई आयोग बनाएंगे जब जब आपको कर्ज का संकट होगा आप उस आयोग से रहत मांग सकेंगे आपके खेतों पर जब नुकसान होगा तो तीस दिन के अंदर उसका पूरा मुआज़ा आपको मिलेगा भुक्तान आपको मिलेगा खेती के सारे समानों से जी एस टी को हटाया जाएगा उनको सस्ता किया जाएगा आज आपको सही दाम नहीं मिलता उपज का हम आपको सही दाम दिलवाएंगे ये कानून बनाएंगे समर्थन मूल्य मिलना है और जो आपकी यहां की उपज है जो आपकी कुछ ऐसी उपज है जो यहां आपके जंगल के इलाकों में होती है उन उपजों के लिए भी हम न्यून्तम समर्थन मूल्य दिल्वाएंगे SCST का सब प्लैन हम लागू करेंगे और जितनी इनोंने संशोधन किये हैं उन संशोधनों को हम ठीक करेंगे और जिस तरह से आप इनोंने आपके समुदाए आपके समाज पर लगातार आक्रमन किया है उस आक्रमन को हम रोकेंगे आज पूरे देश भर में श्रमिकों का शोशन होता है हम एक कानून लाएंगे कि पूरे देश भर में प्रति दिन 400 रुपए से कम मजदूरी नहीं दे पाएगा कोई कोई भी ठेकेदार हो वो इससे कम मजदूरी नहीं दे पाएगा जैसे हमने गाओं में मनरेगा लागू किया था आपको मालुम होगा कि गाओं में मनरेगा लानी वाली कॉंग्रेस पार्टी थी ये सौ दिन का जो रोजगार का आपको अधिकार मिला हर गाओं में ये कॉंग्रेस अधिकार लाई आपके लिए इसी तरह से हम शहरों में भी मनरेगा लाएंगे कि शहरों में भी सौ दिन का आपको अधिकार होगा कि आपको रोजगार मिलना ही मिलना है आपको याद होगा कि मोदी जी ने मनरेगा के खिलाफ संसद में भाशन दिया था वो मनरेगा को बंद करना चाह रहे थे फिर पता चला कि जनता को ये बात ठीक नहीं लगेगी तो इन्होंने आस्ते आस्ते अपने पूरे कारिकाल में मनरेगा को कमजोर बनाया है काउंग्रिस के जमाने में आपको मनरेगा के पूरे पैसे मिलते थे आज कल आपको नहीं मिलते क्योंकि इन्होंने अपने मनरेगा में अपनी राशी डालना कम कर दिया है हम पूरी राशी डालेंगे उसको बढ़ाएंगे ताकि मन्रेगा जैसे कारिक्रम जिससे आपको शक्ती मिलती है जिससे गाउ मजबूत होता है वो मजबूत हो इसके साथ साथ 25 लाख की हम स्वास्त भी माल आएंगे 25 लाख रुपे तक गरीब परिवारों के लिए सारा इलाज मुफ्त होगा इसका मतलब है कि कैंसर का ट्रीटमंट, हार्ट के ऑपरेशन, ब्रेन की सरजरी तक आप मुफ्त में करा पाएंगे ये काम हमने राजिस्थान में जब हमारी सरकार थी करा के दिखाया हमने जहाँ जहाँ हमारी सरकारे हैं वहाँ ऐसे ऐसे काम किये है आज करनाटका में तिलंगाना में मेरी बेहनों के खातों में दो-दो हजार रुपे प्रतिमा हमारी सरकार डाल रही है इसी तरह से देश भर में हम ये करेंगे कि जो गरीब परिवार है उनमें जो सबसे बड़ी महिला है उसके खाते में हम 8500 रुपे हर महीने डलवाएंगे इस से एक लाक रुपे हर साल हर गरीब परिवार में पहुंच जाएंगे डाइरेक्ट सरकार की तरफ से ताकि आप महंगाई का सामना कर पाएं महिलाओं को 50% सारी जो सरकारी रोजगार है महिलाओं को मिलेंगे इसके साथ साथ आशा बहुए अंगंडवाडी मिड़े वील वाली बहनों का हम बान दे बढ़ाएंगे मेरे नौजवान साथी यहां खड़े हो मैंने कहा आप सब शिक्षित हो आप सब शिक्षित हो लेकिन आपको रोजगार नहीं मिलता हम एक स्कीम लाना चाहते हैं जिससे जो जो नौजवान सना तक पास है उसको एक अप्रेंटिशिप के प्रोग्राम में डाला जाएगा जिससे बड़े बड़े सरकारी कारखानों में उसको एक लाक रुपे सालाना नौकरी मिल जाएगी कि नौकरी मिल जाएगी उस नौकरी से उसका हुनर बड़ेगा और वो एक लाक रुपे कमा पाएगा और कमाते कमाते वो सीखेगा भी ताकि बाद में उसको एक स्थाई नौकरी मिल पाए ये हमारी guarantee है आपके लिए हम paper leak के खिलाफ एक सक्त सक्त कानून लाएंगे क्योंकि आज कल आप trust है आप paper डेते हैं paper leak होता है आपकी नौकरी नहीं नुक्ती नहीं होती आपके result नहीं आते आप ठेरते हैं पूरी जिंदगी निकल जाती है जवाणी निकल जाती है लेकिन paper बार बार देना पड़ता है डौक्रियां नहीं मिलती इसलिए paper leak के खिलाफ एक सक्त कानून लाएंगे जिससे जो जो अधिकारी paper leak करने की कोशिश करे या मदद करे या कोई घोटाला करे उस पर सक्त से सक्त कारवाई होगी उन्होंने भरे नहीं है हमारी guarantee है कि हमारी सरकार के आते ही हम ये 30 लाग के 30 लाग पद भरेंगे आपको ये रोजगार मिलेंगे हमारी सबसे बड़ी नीती यही है कि हम देश की जो संपत्ती है वो वापिस आपके हातों में आपके जेबों में डालना चाहते है आज जो काम मोदी जी ने किया है कि देश की सारी की सारी संपत्ती बड़े बड़े खरबपतियों को मिल रही है और देश का जो आम आदमी है जो गरीब है जो मिडल क्लास है वो पिस रहा है इनकी नीतियों से इसको हम बंद करेंगे ये उनका जो काम है जो इन्होंने शुरू किया है जिसका आपके सामने प्रचार नहीं होता क्योंकि पूरी टीवी के जो जितने भी चैनल है सिर्फ ये प्रचार कर रहे है कि देश बहुत आगे बढ़ गया है मोदी जी के राज में दस सालों में मोदी जी ने जाने क्या क्या कर डाला कि देश इतना आगे बढ़ गया है जो सतर सालों में नहीं किया वो मोदी जी ने दस सालों में किया है तो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि अगर ये प्रचार जो आप हर रोज टीवी पे देखते हैं और बड़े-बड़े होडिंग्स पे देखते हैं अगर ये सचाई है तो ये सचाई आपके जीवन में क्यों नहीं दिख रही है ये 140 क्रोड भारत की जनता के जीवन में ये सचाई आज तक उतरी क्यों नहीं है आज तक आप बेरोजगार क्यों है बेरोजगारी बड़ क्यों रही है महिंगाई इतनी बड़ी क्यों है आप अपने बच्चों को पढ़ाने लिखाने में इतना संघर्ष क्यों कर रहे है आपको खेती से आपकी कमाई क्यों नहीं हो रही है अगर ये सारी बाते सच है जो मोदी जी और इनके बड़े-बड़े भाजप्पा के नेता आपको बताते हैं तो ये सच्चाई आपके जीवन में दिखनी चाहिए कि नहीं दिखनी चाहिए ना तो आपके जीवन में सबसे पहले तरक्की आनी चाहिए आपको देश की जनता है लेकिन आपके जीवन में तरक्की आ नहीं रही है उधर अडानी जी, अमबानी जी और सारे खरब पतियों के जीवन में तरक्की तरक्की आ रही है इनके हजारों लाखों करोड रुपे है और हजारों लाखों करोड सरकार इनको दे रही है और इनसे कमबा रही है आपके यहाँ हजार दोजार पांच हजार रुपए कमाना मुश्किल हो गया है घर में बच्चों को खिलाना मुश्किल हो गया है आज ये परिस्थितिया है और इनकी ये हिम्मत भाजपा के नेताओं की और देश के प्रधान मंत्री की कि आपके सामने आकर कहते हैं कि सारे नेता भरष्ट है सिर्फ यही इमानदार है आपके मुख्य मंत्री को चुनाओ के समय जेल में डाल देते हैं और आपके सामने आकर ऐसा कहते हैं कि खुद इमानदार है अगर खुद इतने इमानदार होते तो क्या देश की सारी संपत्ति अपने बड़े-बड़े खरबपती मित्रों को दे देते अगर इतने इमानदार है तो ये एलेक्टॉरल बॉंड की स्कीम क्या ले आएए जिससे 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 इन्हों ने तै किया पहली बार देश के इतिहास में कि जो भी राजरीतिक दलों को चंदा देगा उसका नाम गुप्त रहेगा ये इमानदार लोग करते हैं अरे अगर आप इमानदार है आपको किसी से चंदा लेना है सब के सामने लेंगे कि छुपके अपने कमने में बंद लेंगे सब के सामने लेंगे ना कि आप कह देंगे कि भी ये लिस्ट जो है गुप्त होनी चाहिए तो मोदी जी ने ये गुप्त वाली स्कीम क्यों बनाई क्योंकि वो इमानदार नहीं है सचाई ये है कि मोदी जी ने इस एलेक्टारल बांड की स्कीम के द्वारा ऐसे ऐसे लोगों से चन्ना लिया है जिन पे मोदी जी ने छापा लगवाया था उन पे छापा लगवाया चन्ना लिया चापे बंद उन पे मुकदमे लगाए चन्ना लिया मुकदमे ठंडे बस्ते में समझ रहे हैं किस किस से चन्दा लिया गुजरात में मौरभी का जो पुल बना जो बह गया सौ सो लोग उसमें बह गय पानी में उस पुल बनाने वाले से गुप्त लिस्ट में मोधी जी ने चन्दा लिया आप सबको वैक्सिन लगी, ठीका लगा हात उपर करो किस को ठीका लगा मुझे भी लगा लगाना नहीं चाह रही थी मैं लेकिन लगा दो दो बार लगा, आपको भी दो दो बार लगा चार बार लगा लिए, वाँ GO बहुत अच्छे पार आप आज पता चल रहा है कि उस TK में कुछ ऐसी चीज है जिससे कई लोगों का रियाक्शन हो जाता है कई नौजवान लोग जो बिल्कुल सेहत मन्द थे ऐसे ही गिर के मर गए कोई जिम कर रहा है कोई खेती कर रहा है ऐसे ही वही के वही और 15 लोगों ने विदेश में मुकदमा लगाया वैक्सीन की कमपनी पे आज अगर आप वैक्सीन मार्किट में ढूटे तो नहीं मिलेगी और याद है जो मोदी जी का चहरा था उस प्रमान पत्र पे वैक्सीन के प्रमान पत्र पे याद है था मेरे पे भी था अब वो चहरा नहीं दिखेगा प्रमाण पत्र पे क्योंकि मोदी जी ने उस वैक्सीन बनाने वाली कमपनी से 52 क्रोड रुपे चंदा लिया तो मोदी जी की इमानदारी और भाजपा की इमानदारी को गहराई से समझ लीजिए बेहनों और भाईयों इनकी जिम्मेदारी इनकी इमानदारी इनकी सारी नीतियां सिर्फ अपने बड़े खरब पती मित्रों के प्रती है आपके प्रती कोई जिम्मेदारी नहीं है आपको टीके पे टीके लगवा लेंगे उनसे एतीके बनाने वालों से चंदा भी ले लेंगे आपके प्रती उनको कोई जिम्मेदारी महसूस नहीं होती गहराई से समझ लीजिए और ये तै करिए कि आपको कैसी सरकार चाहिए आपको ऐसी सरकार चाहिए जिसकी नीतियां आपकी भलाई के लिए हो जो इस लोकतंत्र को इस समविधान को मजबूत करने वाली हो ये आपको एक ऐसी सरकार चाहिए जो आपको कमजोर करे लोकतंत्र को कमजोर करे समविधान से आपके आरक्षन भी कम करे क्या चाहते हैं आप आज यहां हमारे प्रत्याशी श्री प्रदीप यादव जी है आपके अपने हैं आपके अपने हैं और कॉंग्रेस की इन में विचारधारा है ये जाती धर्म से उपर है इनकी विचारधारा सब को एक मानती है गरीबों को, किसानों को ये सर्वों पर ही मानते है इन्होंने दिन रात आपकी सेवा की आप ऐसे प्रत्याशी चाहते हैं कि वो ताज होटेल वाले बाजपा के प्रत्याशी जो वहाँ जादा दिखेंगे यहाँ कम दिखेंगे आप अपने प्रत्याशी चाहते हैं अपने क्षेत्र के बाहरी उच्छेत्र के यह तै कर लिजे इन्होंने इन्होंने बाबा वैदिनात की सद्यों से आप सबने सेवा की है इस शेत्र में और यह भक्त है उनके यहां के जो पुजारी है जिन्होंने सेवा की है सदियों से उनको मैं प्रणाम करती हूँ और उनसे मेरा निवेदन है कि प्रदीब जी बाबा के सेवक है ये भी जनता के सेवक है आपके सेवक है इन्हें अपना आशिरवात दीजिए ये आपको ये आपको निराश नहीं करेंगे तो मैं आप से भी और बाबा वैदिनाथ जी के पुजारियों से भी मैं यही उमीद रखती हूँ कि आप सब अपना अशिरवात प्रदीब जी को देंगे मुझे बहुत खुशी है आज कि हमारे वरिष्ट नेता फुरकान जी अंसारी जी और उनके बेटे इर्फान अंसारी जी जैसे हमारे जो नेता हैं वो भी पूरी शक्ती से इस चुनाओ में काम कर रहे हैं हमारी युवा नेतरी दीपिका पांडे जी भी जिन्होंने मेरे साथ हिमाचल में काम किया और उत्राखंड में भी काम किया वो भी लगी लिए इस चुनाओ में पूरा जो पूरी जो कॉंग्रेस पार्टी है पूरी इस चुनाओ में जी जान से लगी है ताकि आपके प्रत्याशी जीते और यहां से भारी से भारी बहुमत से कॉंग्रेस विजए हो कॉंग्रेस की देश में सरकार आए ताकि हम यह सारी स्की में यह सारी गारेंटी आपके लिए लागू करें आप जब यहां का चुनाओ होगा तो आप EVM पर जब हाथ के पंजे पर बटन दबाएंगे तो याद रखिए कि आप हेमन सोरेंजी की रिहाई का रास्ता भी खोल रहे हैं आप कॉंग्रेस पार्टी को जिताएंगे तो आपको एक ऐसी सरकार मिलेगी जिससे आप पर आपको गर्व होगा आपको गर्व होगा कि आपके देश में एक ऐसी सरकार बनेगी जो आपके लिए दिन रात काम करके आपकी सेवा करके आपको दिखाएगी आपने बहुत ध्यान से मेरी बातों को सुना आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद जैहें